एक चीज और बताइए, क्योंकि हम ये विधायकों और पूर्व विधायकों की बात कर रहे हैं, एक सिटिंग विधायक भाजपा से 2017 जीते, पहले भी कई पार्टियों में रहे, 2019 में कांग्रेस से लड़े, अब राष्ट्रीय लोकदल के हमवार हो गए, Avtar Singh Bhadana.
जी।
ये बीच में बहत्तर घंटे क्या खेल हुआ? लड़ूंगा नहीं लड़ूंगा, नहीं नहीं मैं
नहीं, बहत्तर घंटे भी नहीं, शायद अड़तालीस घंटे।
48 घंटे, चलिए करेक्ट कर लेता हूं अपने आप को।
नहीं, मैं आपको बता रहा हूँ कि मुझे फ़ोन आया कि सुबह आया कि मुझे कोविड के लक्षण आ रहे हैं, और यही उन्होंने बताया, उन्होंने प्रेस करके बताया कि कोविड है, अब दस दिन अगर मैं यहाँ अंदर बंद पड़ा रहूँगा, चुनाव कैसे लड़ूंगा, अभी भी नामांकन जारी है, अगर पार्टी किसी और को लड़ाना चाहती है किसी और को लड़ा दे, मैं उसका पूरा समर्थन करूँगा।
हम्म।
बड़े खुले मन से उन्होंने मुझे कहा पार्टी किसी और को लड़ाना चाहती है उन्हें लड़ा दे, मैं उनको जिता के लाऊंगा, लेकिन मैं दस दिन कम से कम बाहर नहीं निकल पाऊंगा अगर मेरी तबीयत ऐसी बिगड़ी रही।
हम्म।
तो ये ये बात हुई। फिर उन्होंने दोबारा उसका चेक कराया तो उनकी नेगेटिव रिपोर्ट आई है, और परिवार के लोगों ने कहा बस ठीक है, अब जुकाम ख़त्म, काम शुरू, और काम लग काम पे लग गए।
जुकाम खत्म। कई लोगों ने कहा कि इस जुकाम की वजह ईडी और आईटी की रेड का खतरा था, ऐसी बात है क्या?
उन
सोशल मीडिया पे बड़ी बातें लिखी गई कि Avtar Singh Bhadana को
वो तो बात बनाते हैं, बात बनाते हैं, उन पे ऐसा कोई दबाव नहीं। और वो चार बार एमपी रहे, सीनियर लीडर हैं, कोई ऐसे आ, मतलब नौसिखिया नहीं है।
हम्म। सीनियर लीडर हैं लेकिन किसी पार्टी के लीडर नहीं है, टिक के नहीं रहते कहीं। क्या गारंटी है कि लोकदल में बने रहेंगे?
हाँ, लेकिन वो मजबूत है और उनकी अपने अपने लोगों के बीच उनका एक विश्वास है, वरना इतनी बार वो चुनाव नहीं जीतते।
हम्म। हम्म।
मतलब अल्टीमेटली अगर मैंडेट मिल रहा है, अगर मैंडेट मिल रहा है तो उनकी जीत को आपको हमें रिस्पेक्ट तो करना पड़ेगा।
संसाधनों से भी संपन्न है, बिल्कुल करनी पड़ेगी। पर एक चीज की तरफ और इशारा किया जाता है कि संसाधनों से बहुत संपन्न है, और ये भी कि राष्ट्रीय लोकदल को इस समय संसाधनों की जरूरत है।
संसाधन आप पे कितनी हो, चुनाव आयोग पे नियम तो सब पे ही लगेंगे ना।
हम्म।
और इस बार चुनाव में क्या संसाधन लगेंगे जब मीटिंग ही नहीं हो रही?
जी,
मीटिंग तो होनी नहीं है।
नहीं होनी है। आप लोगों की क्या क्या इच्छा है? क्या चुनाव आयोग को कुछ रियायत देनी चाहिए? हालांकि 500 तक की तो रियायत दे दी है।
देखिए, इस सब के पीछे कोई साइंटिफिक आधार हो तो हम मान लें, मुझे तो नहीं लगता।
हम्म।
पहले उन्होंने कहा कि कम बंद कमरे में 300 लोगों की रख ली जाए, बंद कमरे से अच्छा तो बाहर रखो। और अगर कैंपेन अलाउ ही नहीं करना तो एक महीने तक चुनाव क्यों चला रहे हो?
हम्म। जी।
हम गूगल को ऐड दे पाएंगे, फेसबुक को एड्स दे पाएंगे, तो डिजिटल प्रचार क्या होता है? मतलब जनता को आपके मुद्दे मालूम है, पता रहने चाहिए। चुनाव एक महीने क्यों चला रहे हो सात फेज में? फिर करा दो, दो दिन में करा दो, पर्याप्त फोर्स इस देश में है, लगा के चुनाव कराओ जल्दी, कम खर्चा होगा और कोई बीमारी का कोई डर नहीं बनेगा। और अगर नियम बनाने हैं सबके लिए बराबर बनाओ। अमित शाह जी बिना मास्क के घूम रहे हैं, आपने तो देखा, मैं तो आ, आपके आग्रह पे मैंने यहाँ मास्क उतारा क्योंकि हम बाहर बैठे हैं और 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 दूरी है।
नहीं, और सोशल डिस्टेंस सेफ है, सरकार के मानकों के मुताबिक है।
मैं अपने मंचों पे भी मास्क नहीं उतारता हूँ।
जी।
तो अगर नियम बने सबके लिए एक हो।